तो दीवानों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel deewane hai hum पर। और आज हम देखने वाले हैं never have i ever के सीज़न सेकंड का एपिसोड नंबर फोर, एक और इंडियन बला। तो एपिसोड फोर्थ की शुरुआत देवी और बेन से होती है। देवी बेन को मनाने की कोशिश करती है, पर बेन उसे धुतकार देता है। आखिरकार ये बेन खुद को समझता क्या है? एक तो नाम भी औरतों वाला रख रखा है। देवी को पता नहीं इसमें क्या दिखता है। तो चलो क्लासरूम में चलते हैं। अरे ये कौन है? शायद कोई नई स्टूडेंट है, इससे मिलिए। ये है एनिसा, एक नई इंडियन गर्ल, वो भी स्कूल में। ये सॉकर खेलती है, मोमिडियन है और इंटेलिजेंट है, और आते बराबर इसने क्लास में सबका दिल जीतना शुरू कर दिया। तो ये तो बहुत ज़्यादा फास्ट निकली। और मैं ये क्या देख रही हूँ, देवी को इससे जलन हो रही है। अरे नहीं देवी, रुक जाओ, तुम इससे कई गुना ज़्यादा परफेक्ट हो, बस खुद पर यकीन करो। फिर क्या होना था, प्रिंसिपल ने देवी को एनिसा को कॉलेज घुमाने के लिए कहा और देवी को ये करना ही पड़ा। एनिसा एनिसा अनीसा, हर जगह बस अनीसा मशहूर हो रही थी। paxton के दोस्तों में अनीसा, म्यूजिक क्लास में अनीसा, टीचर्स की फेवरेट अनीसा। ओ अनीसा, देवी के लिए ये अनीसा सरदर्द बन रही थी। जब घर पे उसने अपनी माँ को अनीसा के बारे में बताया कि वो इंडियन है और उसके स्कूल में नहीं आई है, तो नलिनी ने देवी से कहा, तुम अनीसा को डिनर के लिए घर ला रही हो। देवी के लिए ये बड़ा अजीब था, उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसे अनीसा से दोस्ती करनी चाहिए या दुश्मनी। वैसे नलिनी से पूछा जाए तो एक इंडियन हमेशा दूसरे इंडियन का दोस्त होना चाहिए, ना ही कि दुश्मन। इसलिए वो अनीसा को अपने घर खाने पर बुलाना चाहती थी। जब अनीसा देवी के घर आई तब वो अपने साथ फरेरो रोशर रिश्वत के तौर पर देने के लिए लेकर आई। फरेरो रोशर को देखकर नलिनी द इंडियन मॉम तो पागल ही हो गई। फिर जब सारी गर्ल्स रूम में इकट्ठा हुई तो एलेनॉर ने अनीसा को बताया कि देवी के दो बॉयफ्रेंड्स थे। अनीसा को ये काफ़ी कूल लगा। फिर एलेनॉर को मैल्कम का मैसेज आया तो वो अनीसा की एडवाइस लेने लगी, पर एलेनॉर तो देवी की फ्रेंड है और उसे देवी की एडवाइस लेनी चाहिए, पर वो एनिसा को भाव दे रही थी और ये बात देवी को बड़ी अटपटी लगी। एलेनॉर ने पूछा नहीं, इसलिए देवी ने खुद ही बता दिया कि उसे मैल्कम को मैसेज नहीं करना चाहिए, बल्कि सीधे उसे अभी मिलने चले जाना चाहिए। एलेनॉर और एनिसा को ये आइडिया बड़ा ही पसंद आता है। फिर जब रात में सब सो जाते हैं तब एलेनॉर, एनिसा और देवी मैल्कम से मिलने चले जाते हैं। पर शॉकिंग तो ये होता है कि वहाँ पर बेन भी मैल्कम के साथ आया हुआ होता है और फिर वो सब वहाँ से टैटू पार्लर में चले जाते हैं। फिर कहानी कमला पर शिफ्ट होती है। वो बेचारी टाइम निकालकर अपने बॉयफ्रेंड के साथ डिनर पर बाहर आई हुई होती है, लेकिन इससे पहले कि वो डिनर कर पाती, लैब वाला जाड़ा गेंडा इवान उसे कॉल करने लगता है।
कमला को वो कॉल रिसीव ही करना पड़ता है। कमला को अपनी डेट छोड़कर लैब में जाना ही पड़ता है। वहीं दूसरी ओर देवी और बाकी के सभी टैटू पार्लर पहुंच जाते हैं और बेन देवी को चैलेंज करता है कि अगर तुम पियर्सिंग करवाओगी तो मैं भी टैटू बनवाऊंगा। देवी ये चैलेंज एक्सेप्ट कर लेती है और अपनी नाक टोच लेती है। मैलकम भी अपने पेट पर टैटू बना लेता है। फिर आता है बेन अपने हाथ पर एक छोटे से बॉल का ड्राइंग बनाकर। वैसे देवी पर नोज पिन कमाल की लग रही थी। बहुत हो गया देवी के बारे में, अब कमला के बारे में बात करते हैं। वो बेचारी रात में दो बजे तक लैब में काम कर रही थी। हाउ सैड. लोग आगे बढ़ने के लिए कितना काम करते हैं और मैं पागल यूट्यूब पर वीडियोस बनाती हूँ। ये क्रेजी है, पर मुझे क्रेजीनेस पसंद है मेरे दीवानों। तो हम कहाँ थे? कमला पर। मेरा मतलब है कि हम कमला की बात कर रहे थे। नोटी लोगों, लाइफ में खुश रहने का हक सभी को है, इसीलिए डेट नहीं हो पाई तो क्या हुआ, कमला का स्वीट बॉयफ्रेंड उसके लैब में उसके लिए खाना लेकर पहुंच जाता है। कमला उसे बताती है कि देखो मैं यहाँ अकेली हूँ और लैब के सारे लोग वहाँ क्लब में पार्टी कर रहे हैं, शायद वो लोग मुझे पसंद नहीं करते। तो कमला का बॉयफ्रेंड उसे एडवाइस देता है कि तुम्हें वो जो लोग काम करते हैं उसे तुम्हें लाइक करना चाहिए, ऐसा करने से वो तुम्हें पसंद करेंगे और तुम पर का लोड भी कम हो जाएगा। कमला को प्रशांत की बात समझ आ जाती है और वो इस फॉर्मूले को ट्राई करने की सोचती है। फिर कहानी देवी पर शिफ्ट होती है। सुबह तक वो घर के बाहर होती है और बड़े मज़े करती है। मैलकम एलेनॉर को किस करता है और झूठा बेन साइड में बैठकर अपने टैटू को रफ कर रहा होता है। फिर देवी उसे कहती है ये क्या मजाक है, ये तुम्हारा टैटू टेम्पररी था? तो बेन कहता है हाँ मैंने तुमसे झूठ बोला। फिर देवी कहती है पर मैंने तो अपनी नाक पर परमानेंट पियर्सिंग करवाई। फिर बेन कहता है क्या हुआ, बुरा लगता है ना कमिट करके कि सामने वाला पहले से ही झूठ बोल रहा था। देवी को समझ आ जाता है कि बेन ने बदला लिया, पर वो चिढ़ती नहीं है, वो बेन से सॉरी कहती है, पर बेन तो सातवें आसमान में जी रहा था। वो देवी से कहता है अभी भी हिसाब बराबर नहीं हुआ, तुम उस दिन मुझे अकेला छोड़कर पैक्सटन के पीछे गई थी, अब हम दोस्त नहीं हैं तो दोस्त होने का नाटक भी मत करो। देवी को ये सब सुनकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। वो रात भर सो नहीं पाई और क्योंकि वो बेन के बारे में ही सोच रही थी, वो अपनी नोज पिन निकालना भी भूल गई। फिर सुबह देवी की माँ उसकी नोज पिन देखकर समझ जाती है कि रात में देवी बाहर गई थी और फिर वो देवी की आरती उतारती है। यार ये इंडियन मॉम्स हमें हमेशा हमारे दोस्तों के सामने ही क्यों बेइज्जत करती है। पर इस बार अनीसा ने देवी को उसकी मॉम से बचा लिया था। अब अनीसा को अलविदा करते करते देवी अनीसा को पसंद करने लगी थी। पर ये क्या, अनीसा तो कमी नहीं निकली, वो बेन के साथ फ्लर्ट कर रही थी।
अब तो इस बीच को जाना ही पड़ेगा। तो दीवानों, एपिसोड नंबर फोर्थ यहीं पर फिनिश होता है और जल्द मुलाकात होगी नेक्स्ट एपिसोड एपिसोड नंबर फिफ्थ में। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। अलविदा दीवानों, जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।